इस वीडियो से हम सीखेंगे पाँच अंकों तक की संख्याओं की तुलना करने के, क्रम में व्यवस्थित करने के और संख्या बनाने के उदाहरण। अब तक हमने पाँच अंकों तक की संख्याओं के बारे में जाना। अब आइए इनसे जुड़े कुछ उदाहरणों का हल ढूंढें। उदाहरण, यह अनिल की दुकान है। यह मिठाइयों के कुछ डिब्बे हैं जिन्हें अनिल को किसी क्रम में व्यवस्थित यानी अरेंज करना है। लेकिन वह उलझन में है, इन्हें व्यवस्थित कैसे करें? क्या आप उसकी सहायता कर पाएँगे? यहाँ मिठाइयों के बक्सों का मूल्य यानी कॉस्ट अलग-अलग है। इनके मूल्यों की तुलना यानी कंपैरिजन कर इन्हें व्यवस्थित किया जा सकता है। सबसे पहले हम जानेंगे कौन सी संख्या कितने अंकों से बनी है। जितने कम अंक उतनी छोटी संख्या, यानी कि 75 सबसे छोटी संख्या है, इसलिए हम 75 रुपए कीमत के सभी डिब्बे सबसे नीचे रखेंगे। अगर अंकों की संख्या समान हो तब संख्याओं के सबसे बाएँ अंक की तुलना करेंगे, यानी कि स्थानीय मान यानी प्लेस वैल्यू की तुलना करेंगे। यहाँ एक सबसे छोटा है, यानी कि उसका स्थानीय मान सबसे कम है, इसलिए 125 इन दोनों से छोटी संख्या है। आइए 125 मूल्य के सभी डिब्बों को 75 मूल्य के डिब्बों के ऊपर रखें। अब इन दोनों में देखा जाए तो सबका बायां अंक समान है, इसलिए हम उसके आगे वाले अंक की तुलना करेंगे। यह भी समान है, इसलिए हम उसके आगे वाले अंक की तुलना करेंगे। यहाँ 5 यह अंक 8 से छोटा है, इसलिए 215 218 से छोटी संख्या हुई। आइए 215 रुपए मूल्य के डिब्बों को इनके ऊपर व्यवस्थित करें। अब बचे 218 रुपए मूल्यों के बक्सों को सबसे ऊपर रखें। इस तरह से हमने छोटी संख्या से बड़ी संख्या तक व्यवस्थित यानी अरेंज कर आरोही क्रम यानी असेंडिंग ऑर्डर बनाया। अगर इसे ही उल्टा किया जाए यानी बड़ी संख्या से छोटी संख्या तक व्यवस्थित करें तो अवरोही क्रम यानी डिसेंडिंग ऑर्डर प्राप्त होगा। क्रम में देखकर अब अनिल की उलझन दूर हुई। अगला उदाहरण, पाँच, शून्य और दो से अंकों के बिना पुनरावृत्ति यानी रिपीटेशन किए तीन अंकों वाली संख्याएँ बनाइए।
अंकों को साथ रखकर हम संख्या बना सकते हैं, जैसे यहाँ हमने 502 ये संख्या बनाई। इस संख्या के अंकों का स्थानांतरण यानी शिफ्टिंग कर हम कुछ और संख्याएँ बना सकते हैं। लेकिन हमें प्रतिबंध यह दिया है कि संख्याएँ तीन अंकों वाली होनी चाहिए। क्या यहाँ से सभी तीन अंकों वाली संख्याएँ हैं? इनमें शून्य दो पाँच, शून्य पाँच दो ये दोनों तीन अंकों वाली संख्याएँ नहीं हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि किसी संख्या के पहले शून्य लिखे जाने से संख्या के मान में कोई बदलाव नहीं होता। यानी 25 और बावन दोनों दो अंकों वाली संख्याएँ ही है। इस तरह से दिए अंकों से सिर्फ़ यही तीन अंकों वाली संख्याएँ बना सकते हैं। अगला उदाहरण, नौ, छ, तीन, सात, चार, इन अंकों से नौ को दहाई यानी टेंस के स्थान पर रखकर सबसे बड़ी यानी ग्रेटेस्ट और सबसे छोटी यानी स्मॉलेस्ट संख्या बनाइए। चलिए दिए प्रतिबंध के साथ सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्या बनाएँ। प्रतिबंध के अनुसार सबसे पहले नौ को दहाई के स्थान पर लिखें। बड़ी संख्या के लिए बचे अंकों को अवरोही क्रम में व्यवस्थित करें और छोटी संख्या के लिए बचे अंकों को आरोही क्रम में व्यवस्थित करें। इससे बड़ी संख्या बनी छिहत्तर हजार चार सौ तिरानवे और छोटी संख्या बनी चौंतीस हजार छह सौ सत्तानवे। इससे आपको पाँच अंकों तक की संख्याओं की समझ बन गई होगी। इस तरह से हमने सीखा पाँच अंकों तक की संख्याओं की तुलना करने के, क्रम में व्यवस्थित करने के और संख्या बनाने के उदाहरण।